नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग सीखने वाले हैं class 10th math chapter 3 प्रश्नावली 3.4 का प्रश्न क्रमांक 1 का सभी पार्ट को सॉल्व करेंगे। देखिए सवाल में क्या बोल रहा है, निम्न समीकरणों के युग्म को विलोपन विधि तथा प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए, कौन सा विधि अधिक उपयुक्त है। तो देखिए विलोपन विधि तो हम लोग पिछला चैप्टर में पढ़ चुके हैं, अब प्रतिस्थापन विधि हम लोग सॉल्व करेंगे। सवाल में बोल रहा है विलोपन तथा प्रतिस्थापन विधि से हल करने बोल रहा है, और क्या बोल रहा है, दोनों में से अधिक उपयुक्त कौन है। तो देखिए पहले हम लोग पहले हम लोग विलोपन विधि हल करेंगे, इसके बाद प्रतिस्थापन विधि हल करेंगे। देखिए विलोपन विधि करने के लिए क्या करना पड़ेगा, x प्लस वाई बराबर पाँच, ये समीकरण फर्स्ट मान लेते हैं, फिर इसको two x minus three y बराबर चार, ये समीकरण सेकेंड मान लेंगे। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ x का गुना है, इसको फर्स्ट वाला समीकरण में यहाँ पे गुना कर देंगे, फिर यहाँ पे ऊपर में जो है एक यहाँ छुपा हुआ है गुना में, तो यहाँ नीचे गुना कर देंगे। अगर वही चीज़ अगर y y कटाना रहेगा तो y का गुणांक यहाँ पे गुना हो जाएगा और ई वाला नीचे वाला y का गुणांक यहाँ गुना हो जाएगा। हम लोग को x को कटाना है इसीलिए x का गुणांक लिए हैं। अब गुना करते हैं दूसरे यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस यहाँ पे टू वाई बराबर पाँच दूनी दस, एक से गुना करेंगे तो सेम टू सेम रह जाएगा, एक्स माइनस थ्री वाई बराबर चार। अब कटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, चिन्ह परिवर्तन करते हैं। यहाँ पे प्लस रहता है तो माइनस देते हैं, यहाँ माइनस है तो प्लस, यहाँ प्लस है तो माइनस, कटा। अब यहाँ पे क्या बचा, प्लस दो प्लस थ्री, फाइव वाई हो गया। देखिए ई माइनस का वैल्यू ख़त्म हो जाता है जब ई बैठता है तब। यहाँ पे प्लस टेन, यहाँ पे माइनस फोर, कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, वाई बराबर सिक्स बाय फाइव। समीकरण फर्स्ट में y का मान रखने पर x प्लस वाई बराबर फाइव, तो y के जगह पे सिक्स बाय फाइव रखेंगे, इसको इधर दाहिने साइड टपा देंगे तो माइनस हो जाएगा सिक्स बाय फाइव, एक्स बराबर यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो पाँच होगा, फिर इधर क्या कितना हो जाएगा पच्चीस माइनस सिक्स, तो घटे बचेगा और यहाँ पाँच। देखिए विलोपन विधि से हम लोग का आंसर निकल गया। अब हम लोग प्रतिस्थापन विधि द्वारा इसको सॉल्व करते हैं। देखिए अब इसको प्रतिस्थापन विधि से हल करते हैं। पहले x प्लस वाई बराबर पाँच, ये समीकरण फर्स्ट मान लेते हैं, फिर इसको two x minus three y बराबर फोर, इसको समीकरण सेकेंड मान लेते हैं। अब समीकरण फर्स्ट को लेके चलेंगे, फर्स्ट से फर्स्ट एक्स प्लस वाई बराबर पाँच, तो वाई को इधर दाहिने साइड टपा देंगे, फाइव माइनस वाई, तो ये समीकरण थर्ड हो गया। अब समीकरण सेकेंड से, समीकरण सेकेंड कितना है, two x minus three y बराबर फोर, एक्स के जगह पे यहाँ पे इसको रखेंगे, two into five minus y minus three y बराबर फोर, गुना करेंगे दस माइनस टू वाई, फिर इधर माइनस थ्री वाई बराबर फोर, ई वाला और ई वाला माइनस फाइव वाई बराबर फोर, ई दस को इधर दाहिने साइड टपा देंगे तो माइनस टेन हो जाएगा, तो माइनस फाइव वाई बराबर घटेगा तो माइनस सिक्स बचेगा, माइनस माइनस कैंसिल, वाई बराबर सिक्स बाय फाइव आया। अब देखिए समीकरण थर्ड को थर्ड लेके चलेंगे, समीकरण थर्ड में y का मान रखने पर समीकरण थर्ड कितना है, x बराबर फाइव माइनस वाई, वाई की जगह पे पाँच बट्टे छः बट्टे पाँच रखेंगे, सिक्स बट्टे फाइव, तो x बराबर एलसीएम लेंगे पाँच, तो इधर पच्चीस माइनस सिक्स हो गया, तो x बराबर घटेगा तो उन्नीस बाय फाइव हो गया। सवाल में बोल रहा है कौन सा विधि उपयुक्त है, तो हम लोग लिखेंगे अतः विलोपन विधि अधिक उपयुक्त है। देखिए अब सेकेंड नंबर सॉल्व करेंगे, डायरेक्ट हम लोग विलोपन विधि से सॉल्व करेंगे। सवाल उतार लिए, हम लोग विलोपन विधि से सॉल्व करेंगे इसको। Three x plus four y बराबर दस, इसको फर्स्ट मान लेते हैं, फिर इसको लेते हैं two x minus two y बराबर टू, इसको समीकरण सेकेंड मान लेते हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक्स वाला को कटाने के लिए कोना कोनी गुना करते हैं, ये नीचे वाला समीकरण से ऊपर वाला गुना करते हैं। एक्स का गुना कितना है दो, तो दो से गुना कर देंगे। फिर यहाँ पे एक्स का गुना तीन है तो यहाँ तीन से गुना कर देंगे, ऊपर नीचे गुना किया जाता है। अब गुना कर देंगे यहाँ पे सिक्स एक्स माइनस आठ वाई बराबर यहाँ पे बीस, फिर तीन से नीचे वाला समीकरण गुना करेंगे, सिक्स एक्स माइनस तीन दूनी छः वाई बराबर इधर छः। यहाँ पे कटाने के लिए चिन्ह परिवर्तन करते हैं हम लोग, यहाँ प्लस है तो माइनस, यहाँ माइनस है तो प्लस, यहाँ प्लस है तो माइनस। देखिए सिक्स एक्स कटा, अब देखिए कितना बचा, आठ प्लस सिक्स चौदह वाई बराबर बीस में छः घटेगा तो, तो वाई बराबर चौदह बट्टे चौदह, तो वाई बराबर वन आया। ये आंसर हो गया। अब देखिए समीकरण फर्स्ट को लेके चलेंगे, समीकरण फर्स्ट में y का मान रखने पर समीकरण फर्स्ट करना है three x plus four y बराबर टेन, तो three x plus four y के जगह पे वन रखेंगे बराबर टेन, तो थ्री एक्स प्लस यहाँ पे फोर ही होगा बराबर टेन, तो थ्री एक्स बराबर दस, इधर प्लस है तो इधर जाएगा तो माइनस फोर, थ्री एक्स बराबर घटेगा तो सिक्स बचेगा, इधर गुना है तो इधर आएगा तो भाग एक्स बराबर सिक्स बाय थ्री, तीन से कटेगा तीन दूनी छः, तो एक्स का वैल्यू दो निकल गया। हम लोग का आंसर वाई का वन आया और एक्स का टू आया। अब थर्ड नंबर सॉल्व करते हैं। देखिए इसको भी विलोपन विधि से हल करेंगे। पहले इसको लेते हैं three x minus five y, इधर बायां साइड चार है तो इधर दाहिने साइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा फोर। ये समीकरण फर्स्ट हो गया। अब इसको भी इसी तरह सीधा करेंगे, नाइन एक्स है, फिर इधर टू वाई है तो इधर बायां साइड टपाएंगे तो चिन्ह परिवर्तन होगा, यहाँ प्लस है तो माइनस होगा, टू वाई, फिर सात को उधरे रहने देंगे सात, ये समीकरण सेकेंड हो गया। अब क्या करते हैं, एक्स वाला को कटाने के लिए कोना कोनी गुना करते हैं। एक्स का यहाँ समीकरण फर्स्ट में जो एक्स का गुना है उसको समीकरण सेकेंड में गुना करते हैं यहाँ पे, फिर समीकरण सेकेंड का जो एक्स का गुना है उसको समीकरण फर्स्ट वाले से गुना करते हैं। अब करेंगे तो कितना हो जाता है, नौ गुना तीन सत्ताईस एक्स माइनस फिर नौ पच्चे पैंतालीस वाई बराबर नौ गुना चार इस, फिर तीन से करेंगे यहाँ पे तो सत्ताईस एक्स माइनस तीन दूनी छः वाई बराबर सत्य इक्कीस। तो यहाँ पे चिन्ह परिवर्तन करते हैं, यहाँ प्लस है तो माइनस, यहाँ माइनस है तो प्लस, यहाँ प्लस है तो माइनस, सत्ताईस सत्ताईस कैंसिल। अब देखिए पैंतालीस में छः घटेगा तो कितना, माइनस उनचालीस वाई बच रहा है। अब छत्तीस में इक्कीस घटेगा तो पंद्रह बचेगा। अब देखिए इधर गुना है तो इधर आएगा तो भाग वाई बराबर पंद्रह बाय माइनस उनचालीस, ऊपर नीचे तीन से घटेगा, यहाँ पे पाँच, फिर तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तो वाई का वैल्यू कितना निकल गया पाँच बाय माइनस तेरह। अब समीकरण फर्स्ट को लेके चलेंगे। समीकरण फर्स्ट में y का मान रखने पर three x minus five y बराबर फोर। अब y के जगह पे पाँच बाय माइनस तेरह रखेंगे, थ्री एक्स माइनस फाइव गुना पाँच बट्टे माइनस तेरह। देखिए गुना में ऊपर नीचे है तो माइनस माइनस कैंसिल, फिर बराबर फोर, थ्री एक्स प्लस यहाँ पे ऊपर पाँच छः पच्चीस बाय तेरह बराबर फोर। अब इसको दाहिने साइड टपा देंगे, थ्री एक्स बराबर फोर माइनस पच्चीस बाय तेरह, थ्री एक्स बराबर इधर कुछ नहीं तो वन है, एलसीएम तेरह हो जाएगा, तेरह चौके बावन माइनस इधर पच्चीस ही रहेगा सेम टू सेम, फिर थ्री एक्स बराबर यहाँ पे घटेगा तो कितना बचेगा, यहाँ पे घटेगा तो सत्ताईस बचेगा बटे तेरह, यहाँ तेरह गुना तो इधर आएगा तो भाग एक्स बराबर सत्ताईस बाय तेरह गुना तीन, तीन से घटेगा नौ बार में तो कितना बचा नौ बाय तेरह। देखिए एक्स का वैल्यू नाइन बट्टे तेरह आया, यही आंसर हो गया। अब चौथा नंबर सॉल्व करते हैं। अब इसको पहले लेके चलते हैं, x by two plus two y by three बराबर माइनस वन। देखिए पहले यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो छः होगा, फिर इधर दो से भाग देंगे छः को तो तीन आएगा, तो थ्री एक्स प्लस तीन से छः को भाग देंगे तो दो आएगा, दो से ऊपर गुना करेंगे तो फोर वाई बराबर माइनस वन। देखिए कोना कोने गुना होगा, इसके नीचे कुछ नहीं तो एक है, एक वाला इधर ऊपर से, फिर ई सिक्स यहाँ माइनस वन से, तो कितना हो जाएगा three x plus four y बराबर माइनस सिक्स। तो इस समीकरण फर्स्ट हो गया। अब इसको भी इसी तरह करेंगे, x minus y by three बराबर तीन। क्या करेंगे, इसके नीचे कुछ नहीं तो एक है, एलसीएम तीन लेंगे तो इधर थ्री एक्स हो जाएगा, इधर सेम टू सेम ऊपर वाला उतर जाएगा बराबर तीन। अब यहाँ पे कुछ नहीं तो एक है, गुना होगा कोना कोनी cross multiplication, three x minus y बराबर तीन तिया नौ। ये समीकरण सेकेंड हो गया। अब समीकरण फर्स्ट एंड सेकेंड, सेकेंड। तो लिखेंगे three x plus four y बराबर माइनस सिक्स, फर्स्ट समीकरण। फिर सेकेंड कितना है, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर नाइन, सेकेंड समीकरण। देखिए यहाँ पे डायरेक्ट अगर कट रहा है तो गुना नहीं करेंगे, सिर्फ चिन्ह परिवर्तन कर देंगे। अगर दो को चिन्ह रहेगा तब ना, एक प्लस एक माइनस तब ना कटेगा। देखिए यहाँ पे चिन्ह परिवर्तन करते हैं, यहाँ प्लस है तो माइनस, यहाँ प्लस माइनस है तो प्लस, यहाँ प्लस है तो माइनस, कटा। अब यहाँ पे चार में एक जुटेगा तो पाँच वाई बराबर यहाँ पे माइनस नौ माइनस सिक्स तो कितना हो जाएगा माइनस पंद्रह, तो इधर गुना है पाँच तो इधर आएगा तो भाग वाई बराबर माइनस पंद्रह बाय पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तो वाई बराबर कितना निकल गया माइनस थ्री। तो एक ठो आंसर निकल गया। अब समीकरण फर्स्ट को लेके चलते हैं। फर्स्ट में y का मान रखने पर समीकरण फर्स्ट कितना है three x plus four y बराबर माइनस सिक्स है। Y की जगह पे माइनस तीन रखेंगे, three x plus four into minus three बराबर माइनस सिक्स, तो थ्री एक्स यहाँ पे गुना होगा तो माइनस चार तिया बारह बराबर माइनस सिक्स, बारह को इधर दाहिने साइड टपा देंगे तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स बराबर माइनस सिक्स, यहाँ पे प्लस हो जाएगा बारह। थ्री एक्स बराबर यहाँ पे छः घटेगा तो कितना बचेगा, छः ही बचेगा, इधर गुना है तीन तो इधर आएगा तो भाग एक्स बराबर सिक्स बाय थ्री, तीन से कटेगा दो बार में तो एक्स का वैल्यू दो निकल गया। ये दूसरा आंसर हो गया। देखिए सभी सवाल हम लोग का सॉल्व हो गया। धन्यवाद दोस्तों।